नमस्कार, कैसे हैं आप? Uttar Pradesh में आजम खान का मतलब होता था सत्ता, सरकार। मुख्यमंत्री भले ही मुलायम सिंह के बेटे अखिलेश यादव थे, लेकिन सरकार आजम खान को कहा जाता था। आजम के हाथ जिसके सिर पे हो जाए वो Uttar Pradesh में सरकार हो जाता था। Uttar Pradesh में एक डीएसपी था आले हसन, आज जेल में है। आले हसन का खौफ ऐसा था कि राज्य के डीजीपी भी उसके एक फोन पर कुर्सी से उठकर खड़े हो जाते थे। राज्य में सबसे बड़ा पुलिसिया रुतबा एक डीएसपी आले हसन का हुआ करता था। delhi में कई पत्रकार, विशेष रूप से मुस्लिम पत्रकार, आले हसन के खौफ से अपना रुतबा तय करते थे। तो कल्पना कीजिए Uttar Pradesh में क्या होगा। लेकिन इस आले हसन की कहानी हमने आपको पीछे सुनाई है, आप कहानी आले हसन में उसे सुन पाएंगे। लेकिन आजम खान के 30 ठिकानों पे जब छापेमारी हुई तो एक छापेमारी गाजियाबाद में भी हुई, तो आले हसन का स्त्री रूप सामने आया। एकता कौशिक नामक एक महिला जिसके घर एकाएक गाजियाबाद के राजनगर एक्सटेंशन में जब IT के 10 अधिकारी और 5 पुलिसकर्मी एक साथ पहुंचे तो लोग कांप गए। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने एक महिला के घर छापेमारी क्यों की? तो पता चला वो महिला कोई काम तो नहीं करती, लेकिन उसके पास बीएमडब्ल्यू कार है, मर्सिडीज और जगुआर का काफिला है। सोचिए, ये एकता कौशिक कौन है जिस पर योगी सरकार की नजर थी? दरअसल एकता आजम खान की बड़ी दुलरुआ है। जब आजम जेल गया तो एकता उससे जेल में मिलने जाती थी। उसी समय से यूपी सरकार की नजर इस पर थी कि आखिर ये महिला एकता कौशिक इस कट्टर जिहादी आजम खान से जेल में मिलने क्यों जाती है।
आजम खान जब बीमारी के बहाने अस्पताल में भर्ती हुआ तो कहते हैं एकता कौशिक अस्पताल में ही आजम खान के साथ सेवा शुश्रूषा करती थी। एकता कौशिक ब्याहता महिला है, फिर ऐसा क्या संबंध है आजम खान के साथ? बताया जाता है कि आजम की मुंह बोली बेटी है वो। कैसी बेटी? दरअसल आजम के छोटे बेटे अदीब की क्लासमेट रही हुई है एकता कौशिक, और यही उसकी कुल जमा पूंजी है। इसीलिए आजम खान के सैकड़ों करोड़ की संपत्ति में का एक बड़ा हिस्सा एकता कौशिक के हवाले है। दरअसल ऐसे ऐसे माफिया सरगना जब अथाह संपत्ति हासिल करते हैं, जब लूट की अपार संपत्ति हासिल करते हैं, तो उसे किसी न किसी ऐसे अनजान लोगों के नाम करवा देते हैं ताकि IT का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को उस पर नजर ना पड़े। लेकिन कहते हैं ना कि जब बुरा वक्त आता है तो क्या कुछ होता है। अब सोचिए, जब एकता कौशिक के राजनगर एक्सटेंशन के शानदार महलनुमा कोठी पर IT की टीम, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की टीम पहुंची, उसके घर के अंदर हंगामा मच गया। खौफ का माहौल था। नौकर चाकरों समेत परिवार के तमाम सदस्यों को एक कमरे में बंद करके इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने दस्तावेजी कागज जब तलाशे तो पता चला कि जौहर यूनिवर्सिटी से जुड़े मामले में उसे एक ट्रस्टी बनाया गया है। अब सवाल यह है कि एकता कौशिक को ही ट्रस्टी क्यों बनाया गया? दरअसल एकता आले हसन का स्त्री स्वरूप है। आले हसन का खौफ गुंडई Uttar Pradesh में ऐसा था, ऐसा था कि लोग आले हसन के नाम पर, उसके नाम पर फोन कर कर के लोग डराया करते थे कि मैं आले हसन बोल रहा हूं, और उसके बाद उगाही हुआ करती थी। वो आले हसन जेल में है। अब बारी एकता कौशिक की है। एक अभियंता की, जीडीए की एक अभियंता की बहू है एकता कौशिक। अब एकता कौशिक अब तक सुर्खियों में नहीं थी। दरअसल अब्दुल्ला आजम, आजम खान का बेटा, आजम खान की पत्नी तंजीम फातिमा, आजम खान खुद रामपुर और सीतापुर के जेल में बंद रहा। सौ से ज्यादा, सौ पार एफआईआर हैं आजम खान के खिलाफ, लेकिन अब तक एकता कौशिक इस शिकंजे में नहीं थी। दरअसल अब एकता ही ये रहस्य खोलेगी कि आजम खान ने अरबों की संपत्ति क्यों बनाई और सैकड़ों करोड़ की संपत्ति एक सामान्य महिला के पास क्या है। करोड़ करोड़ रुपए की गाड़ियां, बीएमडब्ल्यू, मर्सिडीज और जगुआर जैसी गाड़ियां एक सामान्य महिला के पास क्या है, क्यों है? तब समझ में आता है कि आखिर ऐसे ऐसे लोग विक्टिम कार्ड कैसे खेलते हैं और योगी जैसे लोग इन्हें टाइट कैसे करते हैं। जौहर विश्वविद्यालय का सारा कामकाज एकता कौशिक ही देखा करती थी। तो ऐसा क्या है एकता कौशिक में? अब इनकम टैक्स की छापेमारी के बाद cbi इसकी जांच करेगी।
आले हसन तो जेल में है। आले हसन का खौफ ऐसा था कि आज भी कई, जब मैंने आले हसन पर जब एक विश्लेषण किया था तो Uttar Pradesh के कई रिटायर्ड अधिकारियों ने फोन करके कहा, मनीष जी आपने दुखती रग पर हाथ डाल दिया। हम लोगों के अंदर खौफ था। कई आईपीएस अधिकारी ने फोन करके, जो रिटायर्ड हैं, उन्होंने फोन करके कहा कि मनीष जी आपने आले हसन का सच बता करके हम लोगों की दुखती रग पर हाथ रख दिया। दरअसल इस पर कभी किसी ने चर्चा नहीं की कि आले हसन जहां नामक एक सामान्य डीएसपी के पास इतनी प्रॉपर्टी कहां से थी। जब लूट का साम्राज्य चला रहा था आजम खान Uttar Pradesh में, जब एक सामान्य कबाड़ी के धंधे से आजम खान यहां तक पहुंचा कि वो मेंबर पार्लियामेंट बना और उसके बाद धिक्कारने लगा भारतीयों को, एहसास दिलाने लगा कि उसने एहसान किया है हिंदुस्तान में रह करके, वो पाकिस्तान नहीं गया। आज ये पता चल रहा है कि उस रामपुर में उसका खौफ क्या था। आज आजम खान जहां पर जिसे, जिसके सिर पे हाथ रखता था वो विधायक बन जाता था, आज वो आजम खान न एमपी है न एमएलए है, और ना ही रामपुर से अपना, अपने आदमी को एमपी बना पाया ना एमएलए बना पाया। अब वो सच सामने आ रहा है, लोगों के अंदर हिम्मत हो रही है। अब ये सच एकता खोलेगी, ये राज एकता बताएगी कि आखिर उसके पास जब वो कुछ भी नहीं करती है, बीएमडब्ल्यू और मर्सिडीज और जगुआर जैसी गाड़ियां, गाड़ियों का काफिला कहां से आया? ये सब चीजें तो दिखने वाली है। दरअसल लखनऊ के एक कन्हैयालाल सुनार को भी बुलाया गया है कि इन सब के पास इतनी सोने कहां हैं। तो आजम खान की सेवा करने के लिए ऐसा मेवा एकता कौशिक को क्यों मिला, योगी अब यही पता कर रहे हैं। यह विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाकर नोटिफिकेशन की तैयारी कीजिए और ज्वाइन बटन से चैनल का सदस्य बनकर हमारा उत्साह जरूर बढ़ाइए। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।